Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज अठारह ऑफ दिसंबर दो हज़ार बाईस के दिन आप सभी ने राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का पेपर दिया है। ये common entrance test generally class six and ninth entrance के लिए कंडक्ट करवाया गया है। अभी के इस सेशन में हम क्लास सिक्स वाला मैथमेटिक्स के पेपर को सॉल्व करने जा रहे हैं। बाकी के सेक्शंस भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, तो उन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। सो, आज के सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को इन्फॉर्म करना चाहूँगा, हमारी तरफ से R I M C, R M S, All India Sainik School, Jawahar Navodaya Vidyalaya जैसे एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड की जाती हैं। अगर आप हमारे साथ जुड़कर अपने मार्क्स को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं तो दिए गए number double seven three seven six five three four six eight पर WhatsApp के थ्रू भी डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है that which solid has the greatest number of faces. देखो, सबसे ज्यादा फेस की अगर यहाँ पे बात की जाए तो आंसर क्या होगा, क्यूब हो जाएगा। क्यूब क्या है, एक स्क्वायर का थ्री डायमेंशनल इमेज है। ठीक है, एक स्क्वायर का थ्री डायमेंशनल इमेज है जहां पे इसके कितने फेसेस होते हैं, सिक्स फेसेस अवेलेबल हैं। बाकियों में अगर आप देखेंगे तो नंबर ऑफ फेसेस जो हैं वो इससे कम होते हैं, तो आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन में पूछा गया है कि अविनाश ने डिवाइड किया वाटरमेलन को अठारह पार्ट्स में, इनमें से ज्योति ने सेवन खा लिए आउट ऑफ देम, दिव्या ने फोर खा लिए। What what fraction of the watermelon remained? देखो कितने पार्ट थे, अठारह, अठारह में से कितने खा लिए, सेवन प्लस फोर खा लिए, तो भाई अठारह माइनस, अच्छा सेवन और फोर कितने होते हैं, इलेवन होते हैं, तो बचे हुए कितने हैं, सेवन। अच्छा सेवन बचा हुआ है, किसमें से बचा हुआ है, अठारह में से, तो आपका आंसर क्या होगा, option number C, seven upon eighteen. यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और डेसिमल वाली वैल्यूज को ऐड करके ना आपको यहाँ पे आंसर लिखना था। देखो सबसे पहले लिया हुआ है टू, टू के बाद प्लस में पॉइंट वन से मल्टीप्लाई ये और ये, जब ऐसे मल्टीप्लाई होते हैं ना तो मैक्सिमम वैल्यू जो होगी पॉइंट के पहले वो क्या होगी, टू होगी। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली बिना इस क्वेश्चन को सॉल्व किए भी क्या कर सकते थे, इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते थे। बट फिर भी अगर आप करना चाहते हैं तो लो भाई टू प्लस, अगर आप एट को मल्टीप्लाई करते हैं ज़ीरो पॉइंट वन से तो क्या हो जाता है, ज़ीरो पॉइंट एट आता है।
फिर आप क्या करते हैं, सिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं पॉइंट जीरो वन से तो क्या आता है जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। इसके बाद जब आप फोर को मल्टीप्लाई करते हैं पॉइंट डबल जीरो वन से, ठीक है, पॉइंट डबल जीरो वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे आप किसको, फोर को, तो आंसर क्या होगा zero point zero zero four. Add करोगे तो क्या आ जाएगा two point eight six four, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो अगर आप ट्रिक और थोड़ा सा दिमाग यूज करते तो सॉल्व भी नहीं करना पड़ता, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाता। अगले क्वेश्चन को देखो, यहाँ पे थ्री पॉइंट नाइन टू को फोर पॉइंट जीरो एट से आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अब थ्री पॉइंट नाइन टू को अगर आप राउंड ऑफ में देखते हैं तो ये क्या है फोर, फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा सिक्सटीन के अप्रॉक्स वैल्यू आएगा। बट आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेना चाहिए, वो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होगा। अब देखो थोड़ा सा कम था, आपने यहाँ पे डेसिमल हटाया तो three ninety two upon one hundred, यहाँ पे four hundred and eight upon one hundred, ठीक है। तो अब थ्री हंड्रेड नाइंटी टू को मल्टीप्लाई किया है फोर हंड्रेड एट के साथ तो आएगा one five nine nine three six divide one two three four zero. तो वन टू थ्री फोर zero अगर आप लगाते हैं तो fifteen point nine nine three six आपका आंसर आएगा। तो fifteen point nine nine three six कहाँ पे था, ऑप्शन नंबर बी में था। चलिए तो सिंप्लीफिकेशन का आपके सामने एक क्वेश्चन दिया गया था, like two A minus bracket three B minus middle bracket A minus small bracket two C minus three B plus four C minus three A minus B minus two C और सारे ब्रैकेट क्लोज। तो आप सभी जानते हैं कि बॉटमास का रूल आपको एप्लीकेबल करना है और जैसे ही आप बॉटमास का रूल एप्लीकेबल करते हैं सबसे पहले आप स्मॉलर ब्रैकेट को यहाँ पे ओपन करेंगे। अच्छा, स्मॉलर ब्रैकेट को जब आप ओपन करेंगे तो बाहर क्या है, माइनस का सिंबल है, और जब माइनस के सिंबल के साथ ओपन करते हैं तो अंदर वालों का सिंबल भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो ये लो भैया, चेंज कर दिया आपने, ये ब्रैकेट था, प्लस लिखा हुआ है यहाँ पे फोर सी लिखा है। अब माइनस माइनस के थ्री के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस थ्री ए, ये प्लस का three B, minus minus plus, ठीक है, प्लस का थ्री टू जा सिक्स सी यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा। तो आपने यहाँ पे क्या किया, सबसे पहले आपने जो मिडल सॉरी स्मॉलर ब्रैकेट था उसे आपने ओपन कर दिया है और ये बाकी का इक्वेशन एज it is. अब देखो यहाँ पे कुछ कुछ मिलने वाली जो चीजें हैं उनको एक साथ कर लो। लाइक यहाँ पे ए है, अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे भी ए है, तो इन दोनों का मिला के आप क्या बोल सकते हो, माइनस टू ए बोल सकते हो। उसके बाद देखो ये रहा सी, ठीक है, और ये रहा सी, ये भी है आपके पास सी। तो भाई six C and four C ten C, ten C में से टू सी गए तो एट सी बचेगा।
अब इसके बाद बी में देखिए थ्री बी और थ्री बी तो प्लस का सिक्स बी आ जाएगा आपके पास। यही ब्रैकेट आपने यहाँ पे क्या कर दिया, क्लोज कर दिया। बाहर क्या था, माइनस का थ्री बी था और ये ब्रैकेट था और फिर माइनस का टू ए था। सॉल्व करेंगे two A minus three B, bracket open करो तो minus minus plus two A minus eight C, फिर ये क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स बी हो जाएगा। ठीक है, सबके सिंबल्स आपने यहाँ पे चेंज कर दिए। अब देखो यहाँ पे सिक्स बी है और थ्री बी है तो दोनों का क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री बी रह जाएगा, प्लस का टू ए माइनस का एट सी, और ब्रैकेट के बाहर देखेंगे तो टू ए माइनस है तो भाई टू ए माइनस से symbol change plus three B minus two A plus eight C हो जाएगा। देखो ए और ए प्लस माइनस कट गए, बचा क्या, three B plus eight C आपके पास बचा है। तो इसको और कैसे लिख सकते हैं, eight C plus three B भी तो लिख सकते हैं। ऑप्शंस में देखो एट सी यहाँ पे माइनस है, नहीं होगा, eight C plus three B, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, इसी टाइप के क्वेश्चंस आपने क्लास में भी प्रैक्टिस की है। What is one twenty five percent of one hour. अच्छा वन आवर में देखो सारे आंसर मिनट में है तो आपको पता चल गया है कि वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स होते हैं। तो आप क्या करोगे, सिक्सटी को one twenty five upon hundred से सॉल्व करोगे। देखो ट्वेंटी फाइव से ये कितने टाइम्स, फाइव टाइम्स, और ये कितने टाइम, फोर टाइम्स चला जाएगा। अच्छा फोर वन ज़ा फोर, तो यहाँ पे आप क्या बोल सकते हैं भाई, फोर ट्वेंटी तो फिफ्टीन, अच्छा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव और टू सेवन, सेवेंटी फाइव, तो आंसर क्या हो जाएगा, सेवेंटी फाइव मिनट आपका यहाँ पे आंसर होगा। यहाँ पे आपको बोला गया है कि at a simple interest a sum becomes eight upon seven of itself in two point five year, rate of interest बताओ। ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना होता है, a sum becomes eight by seven. अच्छा मान लो ये जो पैसे थे वो कितने थे, सेवन हंड्रेड थे, क्या हो गए हैं तो सेवन हंड्रेड का एट बाई सेवन हो गया। अच्छा multiplied by eight by seven अगर मैं करूंगा तो कितने हो जाएंगे, एट हंड्रेड हो जाएंगे। मतलब प्रिंसिपल था कितना, सेवन हंड्रेड, अब अमाउंट कितना हो गया है, एट हंड्रेड। अच्छा इन दोनों का डिफरेंस क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट, और सिंपल इंटरेस्ट कितना है तो भाई दोनों का डिफरेंस यानी कि वन हंड्रेड रुपीज। सिंपल इंटरेस्ट का formula S I is equals to P R T upon hundred में आप इसको अप्लाई कीजिए। सिंपल इंटरेस्ट की जगह लिख दीजिए वन हंड्रेड, पी की जगह लिखेंगे आप सेवन हंड्रेड जो आपने अज्यूम किया था। उसके बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको निकालना है, time two point five years यहाँ पे गिवन है, अपॉन हंड्रेड। अच्छा डेसिमल हटा तो एक जीरो और यहाँ पे लग जाएगा।
इसको आपको सॉल्व करना है। तो देखो हंड्रेड में ये वन थाउजेंड का मल्टीप्लिकेशन, सेवन हंड्रेड और twenty five is equals to R. अब सिंपल सा आप सॉल्व कर दीजिए। देखिए ट्वेंटी फाइव, अच्छा दो जीरो है, दो जीरो आपने यहाँ पे काट दिए, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से अगर आप सॉल्व करते हैं तो फोर टाइम्स में हंड्रेड, तो ये फोर्टी है, तो सेवन से फोर्टी को आपको डिवाइड करना है। अच्छा सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू नहीं, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, रिमेनिंग क्या है फाइव, तो five whole five by seven percentage यहाँ पे आपका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका आंसर होगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बताएं how many three thousand millilitre bottles can be filled up from seven point five metre cube. तो मैंने आपको बताया था कि वन मीटर क्यूब, ठीक है, वन मीटर क्यूब के अंदर कितने लीटर आते हैं। तो हमने यहाँ पे पढ़ा था कि one metre cube is equals to one thousand litres होते हैं। तो यहाँ पे कितना है सेवन पॉइंट फाइव है, तो इसको सेवन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, तो भाई सेवन पॉइंट फाइव का seventy five by hundred into hundred, तो कितने लीटर हैं seventy five L I T R E S litres available है। How many three thousand M L की बॉटल्स आप इससे भर सकते हैं? तो भाई सिंपल सा है ना, सेवेंटी फाइव लीटर को मिलीलीटर में बदलने के लिए वन थाउजेंड से डिवाइड, और नीचे कितना दिया हुआ है थ्री थाउजेंड, थ्री जीरो से थ्री जीरो काटा, ये हो गया ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे आपका आंसर ट्वेंटी फाइव के इक्विवेलेंट आ रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे ट्वेंटी फाइव के इक्विवेलेंट आ रहा है और आप अगर देखते हैं तो मिस्टेक है यहाँ पे भाई सेवन पॉइंट फाइव, अच्छा सॉरी यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव था ना, डेसिमल हट के सिर्फ टेन रहेगा, तो ये सेवन फिफ्टी है, तो टू फिफ्टी यहाँ पे आपका आंसर आएगा। तो ऑप्शन नंबर ए टू फिफ्टी यहाँ पे आपका आंसर है। देखिए क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है one whole nine by sixteen को आपको सॉल्व करना है, वो भी अंडर रूट के अंदर, और उसके बाद आंसर बताना है। तो देखिए सबसे पहले होल नंबर को आपको जो इम्प्रॉपर नंबर है उसमें कन्वर्ट करना है, तो सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन एंड नाइन, तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटीन का अंडर रूट। अब आपने पढ़ा था कि ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट फाइव होता है और सिक्सटीन का फोर होता है। फोर से फाइव को डिवाइड देंगे भाई, फोर वन ज़ा फोर, रिमेनिंग वन, तो one whole one by four आपका आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। अगले क्वेश्चन में दिया गया है the average of seven consecutive number is twenty. अच्छा एवरेज अगर ट्वेंटी है तो आप लोगों ने एवरेज के फॉर्मूले में सम निकालना सीखा है, तो सेवन इंटू ट्वेंटी तो कितना हो जाएगा सेवन टू ज़ा वन फोर्टी। अब इसके बाद सेवन नंबर्स है, मान लो पहला नंबर एक्स था, दूसरा नंबर क्या होगा x plus one, third क्या होगा x plus two, fourth क्या होगा x plus three, fifth क्या होगा x plus four, अगला क्या होगा x plus five. कितने हुए वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, सेवन नंबर्स हैं तो x plus six, इनका सम कितना है वन फोर्टी के इक्वल है। चलिए x कितनी बार लिखा आपने one two three four five six seven, तो लिख देता हूं सेवन एक्स प्लस, नंबर देखना है एक बार, six plus four ten plus five fifteen, fifteen three eighteen और टू ट्वेंटी और one twenty one is equals to one forty. So seven x is equals to one forty minus twenty one, तो seven x is equals to twenty one और नाइन थर्टी और उसके बाद होगा वन, तो फोर्टी वन वन नाइन आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, अब सेवन एक्स की वैल्यू क्या आ चुकी है वन वन नाइन आपके सामने आ चुकी है। इसमें से अब आपको क्या करना है, x की वैल्यू निकालना है, तो इधर क्या हो जाएगा one one nine divided by seven, तो वन वन नाइन को डिवाइड करो आप सेवन से तो राउंड ऑफ में आंसर आता है। ठीक, जबकि राउंड ऑफ में तो आना नहीं चाहिए। तो लगातार सात संख्याओं का औसत ट्वेंटी है, चेक करो एक, ये दो, ये तीन, चार, पाँच, छः, सात, और seven consecutive number average twenty है, तो सेवन टू ज़ा वन फोर्टी यहाँ पे करेक्ट था। गलत क्या हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः सात बार एक्स है तो सात एक्स प्लस छः पाँच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, तीन अट्ठारह, उन्नीस बीस और एक इक्कीस, करेक्ट है यहाँ पे भाई। तो इस अकॉर्डिंग अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो one forty minus twenty one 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 nine ही आएगा, और x से अगर आप डिवाइड करेंगे तो सेवन से ही डिवाइड करना पड़ेगा आपको, तो one one nine divided by seven करते हैं तो आपके सामने क्या आ जाएगा, सेवनटीन आ जाएगा। अब आपसे पूछा क्या है, largest number, x plus six largest था, तो सेवनटीन प्लस सिक्स कितने हो गए, ट्वेंटी थ्री हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका करेक्ट आंसर है। Change into decimal form, three by eight है, डेसिमल में आपको बदलना है, तो भाई एट से आप क्या करें, थ्री को डिवाइड देंगे। अच्छा, जब डिवाइड देंगे ना तो जीरो पॉइंट समथिंग आंसर आएगा, तो देखो इकलौता आंसर है जहाँ पे जीरो पॉइंट समथिंग है। ठीक, तो यहाँ पे क्या कर लेंगे आप, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर करेंगे तो देखो थ्री सेवन फाइव पॉइंट में एक ही आंसर है, पूरा सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं थी। The smallest number of five digit, इससे आपको बनाना है। ठीक है, smallest number of five digit आपको बनाना है, तो सबसे वन लिखेंगे, फिर जीरो आता है, फिर थ्री फोर एट। ठीक है, फाइव डिजिट का स्मॉलेस्ट बन गया। तो one zero three four eight कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सी में है, तो सिंपल सा आपके लिए आंसर।
A bus started at eleven five A M and reached any place at three forty P M. ठीक है, ए एम पे चलना स्टार्ट किया, पी एम पे पहुंच गया। Find the time taken by the bus in the whole journey. चलो एक काम करो, टेन फाइव ए एम पे स्टार्ट किया और फोर्टी पे पहुंचा, तो भाई फाइव पे और फोर्टी पे तो थर्टी फाइव मिनट तो आपके ये लगे। ठीक, अब अगर थर्टी फाइव मिनट लगे तो ए बी आपका ऑप्शन खत्म। टेन से देखो, टेन से eleven, twelve, one, two, three, कितने, फाइव, तो five hours thirty five minute option B answer हो जाएगा। What is the greatest two digit prime number? आपसे क्या पूछा गया, greatest two digit prime number क्या होगा? तो भैया ग्रेटेस्ट टू डिजिट का जो प्राइम नंबर है वो आप अगर यहाँ पे देखते हैं तो सबसे पहले सबसे बड़े नंबर से स्टार्ट करो। देखो निन्यानवे, निन्यानवे ना थ्री के टेबल में भी डिवाइड होता है, इलेवन के टेबल में भी डिवाइड होता है, नाइन के में भी होता है, वन के में भी होता है, तो भाई प्राइम नंबर नहीं है। अच्छा, इससे छोटा नंबर क्या है, सत्तानवे। सत्तानवे जो है ना ये किसी से डिवाइड नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा। यहाँ पे बोला गया find the smallest three digit number जो कि फिफ्टीन से डिवाइड हो जाए। ठीक है, स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर जो फिफ्टीन से डिवाइड हो जाए, तो एक काम करो ना, सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कहाँ पे है, वन जीरो वन, यहीं से स्टार्ट कर दो। फिफ्टीन से वन जीरो वन को डिवाइड दो। अच्छा, जब आप वन टाइम पे डिवाइड देते हैं नहीं होगा, ठीक, क्योंकि टेन जो है वो छोटा हो जाएगा, तो और बड़े नंबर की तरफ आपको चलना है। अच्छा, अगर आप यहाँ पे सेवन भी नहीं जाएगा, फिफ्टीन इंटू सिक्स करते हैं तो नाइन्टी आता है, तो रिमेनिंग बच जाएगा। ठीक है, नाइन्टी हो गया तो यहाँ पे इलेवन बच गया आपके पास, कंप्लीटली डिवाइड नहीं हुआ। फिर क्या करें, आप फिफ्टीन से वन जीरो फाइव को डिवाइड दीजिए, तो सेवन फाइव से थर्टी फाइव, सेवन जीरो cut गया, तो कौन है सबसे स्मॉलेस्ट, तो वन जीरो फाइव है जो कि फिफ्टीन से डिवाइड होता है। ठीक है, स्मॉलेस्ट तो यहाँ पे वन जीरो वन है, लेकिन फिफ्टीन से डिवाइड कौन होता है, वन जीरो फाइव डिवाइड होता है। दूसरी चीज देखिएगा, अच्छा, what is seven point five percent of two thousand. अच्छा, टू थाउजेंड का सेवन पॉइंट फाइव परसेंटेज, अच्छा परसेंटेज है तो मतलब क्या कर देंगे आप, यहाँ पे हंड्रेड को डिवाइड में लेकर आ जाएंगे परसेंटेज हटाने के लिए, और डेसिमल हटाने में एक जीरो और आता है, तो भाई थ्री जीरो से थ्री जीरो कट गया, तो सेवेंटी फाइव को आपको टू से मल्टीप्लाई करना है। ठीक, सेवेंटी फाइव टू ज़ा वन फिफ्टी, तो option number one fifty D के अंदर है।
एक पर्सन ने क्या किया, एग्स खरीदे, प्राइस क्या है twenty rupees per dozen, dozen में कितने होते हैं ट्वेल्व, ट्वेल्व पीसेस का उसका जो कॉस्ट प्राइस है वो कितना है ट्वेंटी रुपीज है। अच्छा बेचा कितने में, टू रुपीज पर में, तो ट्वेल्व इंटू टू यानी कि ट्वेंटी फोर रुपीज इसका क्या है सेलिंग प्राइस है। अब बताओ गेन परसेंट, गेन परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, gain upon cost price multiplied by hundred. Gain कितना किया ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर, फोर रुपीज का, कॉस्ट प्राइस कितनी थी twenty multiplied by hundred, twenty one जा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। The bells of three churches ring at a interval ten, twelve, fifteen minute respectively. याद करो ऐसे क्वेश्चन में मैंने कहा था एल सी एम निकाल देना, तो टेन, ट्वेल्व और फिफ्टीन में एल सी एम निकालेंगे भाई, टू से ये फाइव, टू से ये सिक्स, ये फिफ्टीन एज it is. फिर देखोगे टू से ये फाइव, ये थ्री हो जाएगा, ये फिफ्टीन हो जाएगा, थ्री से डिवाइड दोगे तो ये फाइव एज it is, ये वन और ये फिर से फाइव हो जाएगा। फिर फाइव से डिवाइड दोगे तो ये कंप्लीटली डिवाइड हुआ, तो भाई टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी। तो भाई सिक्सटी मिनट के बाद ये सारे ना एक साथ बेल टोल करने वाले हैं। If those bell ring at eight thirty A M together, बताओ नेक्स्ट टाइम टुगेदर कब, तो भाई सिक्सटी मिनट यहाँ पे ऐड कर दो तो क्या हो जाएगा नाइन थर्टी ए एम आपका आंसर हो जाएगा। सॉल्व करना है इन अ सिंगल फ्रैक्शन में। अच्छा वन बाई टू है प्लस टू अपॉन थ्री है, टू और थ्री का एल सी एम क्या होता है सिक्स होता है। टू की टेबल में थ्री टाइम्स आता है तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके, थ्री की टेबल में ये टू टाइम्स आता है तो इसको टू से मल्टीप्लाई करके क्या हो जाएगा भाई सेवन अपॉन सिक्स हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी में आपका आंसर है। यहाँ पे आपको बोला गया है what is the difference between the place value and face value of seven. अच्छा फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू ऑफ सेवन यहाँ पे आपको बोला गया है और उसके बीच का डिफरेंस बोला गया है, तो डिफरेंस कितना है सिक्सटी थ्री है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर। यहाँ पे आपको बोला गया विनोद जो है वो फाइव हंड्रेड फोर्टी लेटर्स टाइप करता है इन हाफ एन आवर में, ठीक है। How many letters will be type in sixty minute. अच्छा हाफ आवर का मतलब क्या है थर्टी मिनट, थर्टी मिनट में वो कितना टाइप करता है, तो भाई थर्टी मिनट में वो टाइप करता है फाइव फोर्टी, तो वन मिनट में फाइव फोर्टी अपॉन थर्टी, पूछा कितने में सिक्स में, तो मल्टीप्लाइड बाई सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, फाइव से फाइव फोर्टी को डिवाइड कर दो, फाइव से फाइव फोर्टी को डिवाइड किया तो क्या हो जाएगा आंसर, फाइव वन जा फाइव कट गया भाई, फोर आया तो जीरो, फिर एट, एट फाइव जा फोर्टी, तो वन जीरो एट जो है लेटर्स वो यहाँ पे टाइप कर सकता है, ठीक है। अब आपको रोमन नंबर्स में पूछा गया है, ठीक है, क्या पूछा गया है sixty seven को रोमन नंबर्स में कैसे लिखते हैं। तो देखो इसको लिखा जाएगा एल एक्स we seven. क्यों लिखा जाएगा? क्योंकि एल फिफ्टी के लिए, फिर ये टेन सिक्सटी और फाइव एंड टू सेवन, तो एल एक्स we to. देखो एल एक्स we to कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर बी में है। सिंपल सा आंसर आपके लिए। यहाँ पे बोला गया वन थाउजेंड रुपीज को डिवाइड करना है ए एंड बी में थ्री रेशो टू में, ठीक। अच्छा ए को कितना मिलेगा? तो देखो ए का पार्ट क्या हो जाएगा, टोटल वन थाउजेंड, ए का रेशो क्या है three upon total ratio three plus two five. Solve करो, फाइव टू जा टेन डबल जीरो, थ्री टू जा सिक्स या डबल जीरो, तो कितने मिलेंगे ए को? ए को सिक्स हंड्रेड मिलेंगे। अगर बी का पूछता तो बी को कितने मिलते, फोर हंड्रेड मिल जाते। A number is first increased by ten percent. मान लो नंबर कितना था, वन हंड्रेड था, इंक्रीज कर दिया टेन परसेंट यानी कि टेन और ऐड कर दिया तो ये वन हंड्रेड एंड टेन हो गया। And then reduced by ten percent, ठीक। अब रिड्यूस किया आपने टेन परसेंट से तो भाई इसका टेन परसेंट क्या होता है, इलेवन। इलेवन माइनस करो, one one zero minus eleven कितने हो जाएंगे? तो आप सीधा सा बोलोगे कि one one zero minus eleven होता है नाइन्टी नाइन। अब आपको बोला है new number will be how much of the first number. ये फर्स्ट नंबर हंड्रेड, अब नया नंबर क्या है भाई, इसका कितना है, तो माइनस वन परसेंट, ठीक है, वन परसेंट की उसमें क्या हो गई है, कमी हो गई है। The sum of the ages of three person is one hundred. What will be the sum of their ages after five year? मान लो एक पर्सन ए है, एक पर्सन बी है और एक पर्सन सी है। इसकी एज भी पांच साल बाद फाइव प्लस हो जाएगी, इसकी भी प्लस फाइव हो जाएगी, इसकी भी प्लस फाइव हो जाएगी, तो तीनों का ओवरऑल कितना हो जाएगा, फिफ्टीन यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। तीनों का ओवरऑल कितना सम ऐड हो जाएगा यहाँ पे, तो तीनों का ओवरऑल जो सम यहाँ पे ऐड होने वाला है वो कितना ऐड होने वाला है, फिफ्टीन। पहले इनका सम कितना था, वन हंड्रेड था, इसमें अगर आप फिफ्टीन ऐड करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर है। अब इसके बाद आपको क्या बोल रहा है ये कि फाइव थाउजेंड डेकाग्राम कितने किलोग्राम के इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। फाइव थाउजेंड डेकाग्राम को आपको पूछा है, किसमें पूछा है, ग्राम के अंदर पूछा है। तो भाई देखो बड़ा सिंपल सा आंसर है कि ये ना फाइव थाउजेंड डेकाग्राम कितने ग्राम में होगा। तो भाई एक सिंपल सा याद रख लो कि वन डेकाग्राम जो होता है ना वो कितना होता है, लेकिन ये किलोग्राम में है, सॉरी ग्राम में नहीं है, ये किसमें, किलोग्राम के अंदर है। तो देखो आपको बड़ा सिंपल सा याद रखना है, क्या याद रखना है कि एक डेकाग्राम कितने किलोग्राम के इक्वल होता है। तो भाई फाइव थाउजेंड डेका ग्राम को कन्वर्ट करना है किलोग्राम के अंदर, तो बड़ा ही सिंपल सा आप यहाँ पे याद रख लीजिएगा कन्वर्जन। कन्वर्जन मैट्रिक्स क्या था? Milli centi decimetre, deca heca kilo, ठीक है, डेका हेका और किलो, ठीक है, डेका हेका किलो। तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे दो जीरो डिवाइड करने पड़ेंगे तो फिफ्टी आपका यहाँ पे आंसर होगा, that is option number A. Sum of place value of the digit eight in this one. अच्छा, sum of the place values of the digit, पहले तो भाई क्या है प्लेस वैल्यू, पहले वाले में क्या है eight hundred plus zero point zero zero eight, ठीक है, या एट बाई हंड्रेड। तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे एट हंड्रेड और फिर डबल जीरो एट अगर लिखेंगे तो ज्यादा इजी हो जाएगा, ठीक है, ज्यादा इजी हो जाएगा इन दोनों को ऐड करने पे। फिर क्या बोला, observe the fraction given nine by sixteen और fifteen by eighteen. Nine by sixteen है और क्या है फिफ्टीन बाई एट है। Which symbol must be replace in the bracket. तो भाई एक काम करो ना, सिक्सटीन और एट का एल सी एम निकालो। जब भी कंपेयर करना होता है एल सी एम निकाल लेते हैं। अच्छा, एल सी एम निकालोगे एट टू ज़ा सिक्सटीन और वन, तो एल सी एम क्या है सिक्सटीन। इसको भी सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करो भाई नाइन बाई सिक्सटीन को, और फिफ्टीन बाई एट को भी सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करो, तो इसकी वैल्यू आई नाइन, इसकी वैल्यू क्या आई थर्टी। अब बताओ कौन सा सिंबल रखोगे, थर्टी बड़ा है ना, तो ऑप्शन नंबर ए वाला सिंबल हम लोग यहाँ पे रखेंगे। अगला नंबर आपसे पूछ रहा है find the smallest number which when divided by five, ten, fifteen, twenty five, उससे कोई भी रिमाइंडर नहीं बचता है। तो भाई एक काम करो, इनका एल सी एम ले लो, किस किस का, फाइव का, टेन का, फिफ्टीन का और ट्वेंटी फाइव का। कॉमन नंबर आपको फाइव दिख रहा है तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब देखो टू थ्री फाइव सब अलग अलग नंबर है, ठीक है ना। तो फाइव टू ज़ा टेन, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, फिफ्टी थ्री ज़ा वन फिफ्टी। तो वन फिफ्टी वो नंबर है जब आप फाइव से टेन से फिफ्टीन से ट्वेंटी फाइव से डिवाइड दोगे ना तो कोई भी रिमाइंडर नहीं छोड़ने वाला। अच्छा, there are X C student in the class. अब यहाँ पे देखो एक्स सी को आपसे पूछा गया है कि एक्स सी, एक्स और सी, सी का मतलब होता है हंड्रेड, उसके पहले एक्स लगाया मतलब ninety. Student in the class eight, X L student are absent today. अब क्या पूछा है, एक्स एल स्टूडेंट एब्सेंट है, तो एक्स एल, एल मतलब होता है क्या फिफ्टी, फिफ्टी के आगे लगाया टेन मतलब कि फोर्टी, फोर्टी स्टूडेंट इनमें से एब्सेंट हैं। तो भाई कितने प्रेजेंट हैं, नाइंटी माइनस फोर्टी कितने प्रेजेंट हैं फिफ्टी। और फिफ्टी को आप कैसे लिखेंगे, तो फिफ्टी को आप एल से रिप्रेजेंट करते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
देखो क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, पहली बार इस टाइप का क्वेश्चन आया है। Tank A contains six times as much water as tank B. तो मान लो भाई यहाँ पे ए था और यहाँ पे बी था, बी के अंदर एक्स था तो सिक्स टाइम्स था, तो यानी कि सिक्स एक्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए में हो जाएगा। अब ये बोला है कि दोनों में ट्रांसफर करने से एक एक में सेवेंटी आ जाए, तो एक में सेवेंटी तो दो में इसका सम वन फोर्टी, तो six x plus x is equals to one forty, तो सेवन एक्स की वैल्यू वन फोर्टी, एक्स की वैल्यू वन फोर्टी को सेवन से डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी। तो इसका मतलब है यहाँ पे ट्वेंटी लीटर ऑफ वाटर है और यहाँ पे one twenty litre of water है। कितना ट्रांसफर करेंगे भाई, यहाँ से माइनस फिफ्टी कर दो और यहाँ पे प्लस फिफ्टी कर दो तो आपका काम बन जाएगा। What will be the value of A? Solve करेंगे, देखो सेवनटीन मल्टीप्लाइड बाय और यहाँ पे प्लस है, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय और प्लस, लेकिन ना यहाँ पे क्वेश्चन में कुछ एरर है, ये भी क्या होना चाहिए, मल्टीप्लाई होना चाहिए, तभी आपका आंसर जो है ना वो बड़ा सिंपल सा आएगा, अदरवाइज ये सॉल्व नहीं हो पाएगा। तो क्वेश्चन में क्या था, एरर था। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो seventeen multiplied by two by three है ये, ये अगर मल्टीप्लाई होता तो इधर आके डिवाइड में चला जाता, ए और ए टू ए हो जाता, तो इससे ये कट गया, two upon three is equals to two a, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो ए की वैल्यू हो जाएगी टू बाई थ्री, इधर गया तो वन बाई टू, ये और ये कट गया तो ए की वैल्यू वन बाई थ्री आएगी, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। यहाँ पे बस सिंबल का थोड़ा सा गड़बड़ दिया गया है। चलिए क्वेश्चन पूछ रहा है the sum of the first two common multiple of nine and twelve. चलिए नाइन का मल्टीपल लिखते हैं, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, और ऐसे ही ट्वेल्व के लिखेंगे, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, अच्छा ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी। आगे नाइन में भी चलते हैं, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, सेवन से सिक्सटी थ्री, फिर एट से सेवेंटी टू, यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो ट्वेल्व फाइव ज़ा ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू। देखो कॉमन, पहला पहला कॉमन आपको निकालना है, तो दोनों में पहला पहला कॉमन तो एक तो क्या है थर्टी सिक्स है, उसके बाद दूसरा कॉमन आपको देखने को मिलता है सेवेंटी टू, तो थर्टी सिक्स और सेवेंटी टू का सम कितना हो जाएगा one hundred and eight, option number D answer होगा। The weight of one apple is fifty gram and that of melon is five hundred gram. एक एप्पल फिफ्टी ग्राम का है और एक वाटरमेलन फाइव हंड्रेड ग्राम का है। थ्री मेलन और टेन एप्पल का मिला के कितना होगा, अच्छा थ्री मेलन, अच्छा एक मेलन का कितना था फाइव हंड्रेड इंटू थ्री कितना फिफ्टीन हंड्रेड। अच्छा उसके बाद क्या बोला टेन एप्पल, टेन एप्पल एक एप्पल का फिफ्टी तो कितना है फिफ्टी, ठीक है ना। थ्री मेलन और थ्री मेलन और टेन एप्पल्स का टेन इंटू फिफ्टी कितना हो गया, तो फाइव हंड्रेड और फिफ्टीन हंड्रेड दोनों का सम अगर आप करोगे तो कितना हो जाएगा टू थाउजेंड ग्राम्स हो जाएगा, that is option number B.
चलिए क्वेश्चन में बोला है एक लेन है एक सौ पचास मीटर लॉन्ग है, नौ मीटर वाइड है, आपको इसमें ना रेक्टेंगुलर टाइल्स लगानी है। देखो वो मीटर में, ये सेंटीमीटर में है, और जब भी नंबर ऑफ टाइल्स निकालते हैं तो फॉर्मूला क्या होता है, ऊपर वाले का एरिया। अच्छा एक सौ पचास था तो एक सौ पचास मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड क्यों कर रहा हूँ, मीटर में था सेंटीमीटर में बदला है। नाइन को भी सेंटीमीटर में बदलने के लिए हंड्रेड, नीचे क्या है सेवन पॉइंट फाइव। अच्छा डेसिमल हटा के ऊपर टेन लगा दिया, और क्या है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, इसका भी डेसिमल लगा के चलो इस पे एक जीरो और बढ़ा देते हैं, ठीक है। अब देखो ये थ्री से अगर मैं काटता हूँ, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये फोर टाइम्स। फिर देखो ट्वेंटी फाइव से ही काटूंगा मैं, ट्वेंटी फाइव से इसको नाइन टाइम्स और ट्वेंटी फाइव से अगर आप इसको काटते हो तो फोर टाइम्स। थ्री से ये थ्री टाइम्स चला जाएगा, थ्री से ये फिफ्टी हो जाएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी और डबल जीरो, तो option number D eighty thousand answer है। In what time will eight thousand at three percent per annum produce the same interest as six thousand does in five years at four percent? तो निकाल लो भैया पहले तो six thousand five years four percent कितना इंटरेस्ट आएगा, दो जीरो से दो जीरो काटा, अब यहाँ पे सिक्स फाइव ज़ा थर्टी और एक zero three hundred, three hundred into four तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे डबल जीरो लगा दोगे, ठीक है, ट्वेल्व हंड्रेड का इंटरेस्ट आना चाहिए। सॉल्व करते हैं, देखो इसको दोबारा से दो जीरो काट दिया, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री हंड्रेड और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। अब यहाँ पे उतना ही इंटरेस्ट आना चाहिए, तो twelve hundred is equals to eight thousand into three into T upon hundred. Solve करो भाई, twelve double zero into one double zero upon eight thousand multiplied by three is equals to T. तीन जीरो थे, ये दो जीरो और ये एक जीरो आपने काट दिया। देखो फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री से थ्री काटा, टू से ये कितने बार में फाइव टाइम पे, तो option number A five years यहाँ पे आपका आंसर होना है। नेक्स्ट पूछा गया है फंक्शंस ऑफ this. देखो अगर ना एक चीज याद रखें, जब कभी भी किसी भी नंबर का, ठीक है, किसी भी नंबर का पावर क्या हो, जीरो हो, ठीक है, किसी भी नंबर का पावर क्या हो, जीरो हो, तो उसको क्या बोलेंगे भाई? जब कभी भी किसी का भी पावर जीरो होता है तो उसको वन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वन बोलते हैं। तो P की पावर जीरो मतलब वन, प्लस Q की पावर जीरो मतलब वन, ब्रैकेट के बाहर मल्टीप्लाई R की पावर जीरो मतलब वन, तो one plus one two, two multiplied by one two answer होगा। ये पहली बार आपके पेपर में इस टाइप का क्वेश्चन डाला गया है, इसके पहले इस टाइप का क्वेश्चन नहीं था। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पे seven spider make seven webs in seven days, तो one spider will make one web in कितने डेज भाई, वही वन डेज या सेवन। तो देखो एम डी एच वाला फॉर्मूला आपने पढ़ा है, seven into seven into seven, ठीक। अच्छा वन के लिए पूछा गया है तो क्या करोगे, one into one into, simple सा आंसर है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ आपने इसका आंसर क्या किया है। What should come in the place of question mark in the following. देखो इसको सॉल्व करना है। हाँ, सबसे पहले आपको पता है कि बॉडमास में डिवाइड सॉल्व होता है, तो ये six divided by two three हो जाएगा, इंटू फाइव है तो ये फिफ्टीन हो जाएगा। अब आगे पीछे देखो four minus one plus fifteen minus one, ठीक। अब फिफ्टीन और फोर नाइनटीन माइनस टू कितने होंगे, सेवनटीन। सिंपल सा आंसर है। A fruit seller buys lemon at two for a rupees, एक रुपए में दो खरीदे, ठीक है, एक रुपए में दो खरीदे, and sell them at five for three rupees, और पांच को बेच देता है तीन रुपए में। तो बताना है गेन परसेंटेज। पहले ना एक चीज बताओ, यहां पे जब आपने परचेज किया था लेमन को टू फॉर अ रुपीज, तो कॉस्ट प्राइस क्या थी, ठीक, एक रुपए में दो बेचा वन बाई टू, सेल किया कितना तीन रुपए में पांच। आपको बताना है गेन परसेंट। गेन क्या होता है, एस पी माइनस सी पी, तो three upon five minus one upon two, upon में क्या आएगा आपका C P, that is one upon two and multiplied by hundred. इसको सॉल्व करो, पहले तो फाइव टू का L C M ten, two times आएगा, ठीक है, तो थ्री टू जा सिक्स माइनस ये फाइव, तो वन बाई टेन हो जाएगा। तो इसको सिंपली मैं लिखता हूँ वन बाई टेन अपॉन में वन बाई टू का two by one into hundred, ठीक है, एक जीरो से एक जीरो काटा तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट है। All natural numbers and zero, ठीक है, all natural numbers with zero को क्या कहते हैं, तो आपको याद है हमने नंबर सिस्टम पढ़ा था, ठीक है, नंबर सिस्टम में हम लोगों ने देखा था जीरो से जब स्टार्ट होता है तो ऑप्शन नंबर सी आंसर है। The last number of the five digit which has one two three as a factor, है ना, इनमें से one two three as a factor होने चाहिए, ठीक। The last number of five digit which has one two three as a factor. तो बड़ा सिंपल सिंपल सा था कि ना आपको इनको डिवाइड देना था, सिंपल है, डिवाइड देना है।
जब आप डिवाइड देते हैं तो आपने यहाँ पे पाया कि जो सेकंड वन है ये डिवाइड हो जाता है, ठीक। और भी आप बाद में देखेंगे डिवाइड देखें कि क्या बाकी के सारे डिवाइड होते हैं, तो आप कहेंगे सर नहीं, तो ऑप्शन नंबर बी ही आपका आंसर होगा। यहाँ पे दिया है the L C M of two prime numbers x and y, ठीक, जिसमें x बड़ा है, इनका एल सी एम कितना है one sixty one. The value of this क्या होगा, ठीक, the value of this क्या होगा भाई, L C M of a number आपको गिवन है वन सिक्स वन, और यहां पे आता है क्वेश्चन में ट्विस्ट कि भाई आपने अभी तक ऐसा क्वेश्चन तो देखा ही नहीं, ठीक, आपने ऐसा क्वेश्चन देखा था क्या? नहीं देखा, अभी तक आया ही नहीं, पहली बार इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है, पहली बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक। तो क्या करेंगे भाई, सॉल्व कर लेंगे, सीधा सिंपल सा है। जब आप इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो आपको ना ये पता होना चाहिए कि एक सौ इकसठ के फैक्टर्स क्या क्या हैं। तो एक सौ इकसठ के जो फैक्टर्स है ना वो क्या क्या हैं, तो सेवन और तेईस हैं, दोनों ही प्राइम नंबर्स हैं, ठीक, दोनों को मल्टीप्लाई करो एक सौ इकसठ आता है, ठीक। अच्छा बड़ा नंबर बोला था तो बड़ा नंबर x, छोटा नंबर y। अब सॉल्व करो, थ्री इंटू वाई, वाई की value seven minus x, x की value twenty three, twenty one minus twenty three क्या हो जाएगा, माइनस का टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। पहली बार एक नए टाइप का यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया। नेक्स्ट देखिएगा, two numbers are in the ratio of two ratio three, उनका सम ये है तो नंबर्स बताओ भाई वन ट्वेंटी फाइव, ठीक। अच्छा इसको ना डिवाइड कर लो भाई टू और फाइव से, वन ट्वेंटी फाइव को थ्री बाई फाइव से, फाइव से डिवाइड देते हो तो ट्वेंटी फाइव टू ज़ा ये फिफ्टी आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा ये सेवेंटी फाइव आ जाएगा, तो फिफ्टी एंड सेवेंटी फाइव आपके यहाँ पे आंसर होंगे। What approximate value should come in the place of question mark? Question mark में क्या आएगा, इनको ना प्लस करें, ठीक, इनको प्लस करें और दोनों के बीच में क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है, ठीक है। बड़ा ही अच्छा सा क्वेश्चन। तो भाई nine three two zero plus five four zero five plus one thousand को जब आप ऐड करते हो तो फिफ्टीन सेवन ट्वेंटी फाइव आता है। दूसरे तरफ आपके पास क्या था, four ninety eight plus nine hundred and twenty nine plus six hundred and sixty क्या आता है, टू जीरो एट सेवन। आपको क्या करना है, फिफ्टीन सेवन ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करना है टू जीरो एट सेवन से, तो अराउंड अराउंड आपका नंबर जो आएगा वो सेवन पॉइंट फाइव आएगा।
Two numbers whose sum is eighty four can not be in the ratio. अच्छा, उस रेशो में नहीं हो सकते जो चौरासी के डिवाइड नहीं हो। देखो सेवन और फाइव कितने होते हैं, ट्वेल्व। क्या ट्वेल्व चौरासी डिवाइड कर सकता है? तो चौरासी को ट्वेल्व से डिवाइड दोगे, बोलोगे सर हाँ हो सकता है। थर्टीन प्लस एट ट्वेंटी वन, क्या चौरासी इक्कीस से डिवाइड हो सकता है? आप बोलोगे हो सकता है sir. Three plus one four, four eighty four को डिवाइड कर सकता है। Three plus two five, five कर सकता है क्या? नहीं। तो आंसर क्या होगा? Option number D. Next यहाँ पे बोला गया है zero point zero two percent यानी कि टू अपॉन इसका डेसिमल हटा दोगे तो वन डबल जीरो और परसेंटेज का दो जीरो और लगेगा। ऑफ का मतलब multiply, one sixty one fifty upon hundred of six thousand. Solve करो भैया, कितने जीरो, तीन और एक चार जीरो काट दो, चार जीरो काट दिया आपने। फिर देखो फिफ्टीन टू जा थर्टी, थर्टी सिक्स जा वन एट्टी अपॉन वन हंड्रेड, क्या होगा answer? One point eight, option number B. What is the next number in the series? Two five nine fourteen twenty. Series reasoning का पार्ट यहाँ पे डाल दिया गया। देखो टू में प्लस थ्री, यहाँ पे प्लस फोर, यहाँ पे प्लस फाइव, यहाँ पे प्लस सिक्स, तो क्या करोगे? सेवन कर दोगे, तो twenty seven option number C answer होगा। If the length and breadth of a rectangle are double, how does its perimeter change? If the length and breadth of a rectangle को डबल कर देते हो, मान लेते हैं ना कि लेंथ जो था वो टू था और ब्रेथ जो था वो वन था, ठीक, तो बताओ पेरीमीटर, पेरीमीटर क्या होता है? Two L plus B, three two जा सिक्स आया पेरीमीटर। अब इसको डबल कर दिया तो लेंथ कितने हो गए फोर और ब्रेथ कितना हो गया टू। पेरीमीटर निकालो, two four plus two, six two जा ट्वेल्व, क्या हो गया? ये भी डबल हो गया, तो ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा। What is the amount of surface enclosed by a closed plane figure called? Surface enclosed by, ठीक है, उसको ना हम लोग एरिया कहते हैं प्लेन फिगर के अंदर। सो स्टूडेंट, ये था हमारा आज का सेशन। I hope आप सभी ने एग्जाम में सारे क्वेश्चंस करेक्ट किए हों। अगर आपको लगता है कि आपकी प्रिपरेशन कम थी और आपको और ज़्यादा प्रिपरेशन करने की रिक्वायरमेंट है तो आप हमारे साथ जुड़कर रिम्स, आरएमएस, सैनिक, जेएनवी एटसेट्रा से रिलेटेड प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसकी डिटेल्स के लिए आप दिए गए number double seven three seven six five three four six eight पर भी डिटेल्स ले सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।